हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल से Gurugram University के आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। इन एग्ज़ाम्स में आपने ऑनलाइन जो मोड सेलेक्ट किया है तो आपको कॉलेज की तरफ से आंसर शीट दी गई है। तो इन आंसर शीट के अंदर आपको जो फर्स्ट पेज है उसके अंदर आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, क्योंकि कुछ बच्चे फर्स्ट ईयर में और वो नए हैं तो उन्हें जो डिटेल्स हैं वो फिल करने में प्रॉब्लम होगी। तो उससे उसके रिगार्डिंग में ये जो वीडियो है वो बनाई गई आप लोगों के लिए। तो इसमें क्या-क्या डिटेल फिल करनी है वो हम देख लेते हैं। फर्स्ट हमारे पास आता है कि आपका जो कोर्स आईडी है वो क्या है। तो कोर्स आईडी आपका जो क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करेंगे यूनिवर्सिटी की साइट से उसके ऊपर आपको मिलेगा। उसके बाद हमारे पास आता है कोर्स जो टाइटल है वो। तो कोर्स टाइटल में आप बेसिकली जो लिखेंगे वो आपका सब्जेक्ट का नाम है। जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे लेके चल रहे हैं कि हमारे पास एक एडमिट कार्ड है किसी बच्चे का, कि आपके पास जो सब्जेक्ट है वो मान के चलते हैं कि हमारे पास इंग्लिश सब्जेक्ट है। तो कोर्स जो टाइटल है उसके अंदर आप यहाँ पे लिखेंगे इंग्लिश। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो नेक्स्ट हमारे पास वो कोर्स टाइट जो कोर्स कोड आता है उसके अंदर आप लिखेंगे ये जो आपके पास सब्जेक्ट कोड दिया हुआ है रोल नंबर स्लिप में वो, यानी कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं फॉर एग्जांपल ई एन ज़ीरो वन, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। सेम डिटेल आपको जो ये कॉलम नंबर टू है इसके अंदर फिल करनी है। कोर्स टाइटल में आप इंग्लिश लिखेंगे। उसके बाद जो कोर्स कोड दिया हुआ है उसके अंदर आप लिखेंगे ई एन ज़ीरो वन, ये चीज़ आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद जो हमारे पास थर्ड कॉलम आता है उसके अंदर जो है कैंडिडेट का नेम, यानी कि जो आपका नाम है वो यहाँ पर मैं अपने नेम से जो है वो फिल करके दिखा देता हूँ कि इसके अंदर जो है आप लिख सकते हैं। जैसे मेरा नाम है दीपक, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ दीपक कुमार, दीपक कुमार। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट आता है name of programme with branch. तो यहाँ पे मान लेते हैं कि जो मैं स्टूडेंट हूँ वो मैं स्टूडेंट हूँ बीए का, तो यहाँ पर आप मैं बीए लिखूंगा। अगर आपकी क्लास बीकॉम है तो आप बीकॉम लिखेंगे, या फिर बीकॉम ऑनर्स, बीएससी, जो भी आपकी क्लास है रिस्पेक्टेड क्लास आप यहाँ पे अपने लिख सकते हैं। साथ में आप सेमेस्टर लिखेंगे कि आप किस सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि हमारे पास जो रोल नंबर स्लिप है वो रोल नंबर स्लिप है हमारे पास सेमेस्टर वन की। तो यहाँ पर आप जब सेमेस्टर वन लिखेंगे तो आप लिख सकते हैं इस तरीके से ज़ीरो और वन, यहाँ पर आप इस तरीके से लिखेंगे। उसके बाद आपका सेमेस्टर जो भी हो, चाहे आपका सेमेस्टर थर्ड हो तो आप थर्ड सेमेस्टर यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद कोर्स आईडी, ये फिर से आपकी वही है कि आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगी। कोर्स टाइटल में आप सेम यहाँ पे फिल करेंगे इंग्लिश।
उसके बाद जो हमारे पास कोर्स कोड है उसके अंदर आप फिल करेंगे जो रोल नंबर स्लिप में दिया हुआ है ई एन ज़ीरो वन। उसके बाद हमारे पास क्या है, हमें रोल नंबर फिल करना है। तो यहाँ पर जो भी आपका रोल नंबर है वो आप रोल नंबर स्लिप से आप रोल नंबर यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि आपका ये लिखा हुआ है registration number cum roll number, तो दोनों ही आपका एक है, तो आप यहाँ पर उसको आप फिल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं कि यहाँ पे one two three four five six seven eight nine zero zero one ये आपका रोल नंबर है। तो आप इस तरीके से रोल नंबर आप फिल करेंगे। उसके बाद जो नीचे आपके पास ये दिए हुए हैं यहाँ पर, तो उनको आप फिल करेंगे, सर्कल्स को आप फिल करें और अच्छे से इन सर्कल्स को फिल करेंगे आप, जैसे कि हमें दिया हुआ है। तो आप रिस्पेक्टेड इन तरीके से आप सर्कल्स को फिल कर लें जो भी आपका ऊपर दिया हुआ है। इस तरीके से आप सारे के सारे सर्कल्स को अच्छे से डार्क करेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें एग्जामिनेशन सेंटर की, तो एग्जामिनेशन सेंटर कोड जो है वो हमारे पास नील दिया हुआ है, क्योंकि यूनिवर्सिटी ने हमें एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करा है, जो नील दिया हुआ है रोल नंबर स्लिप में। तो आप इसमें यहाँ पर जो है वो ज़ीरो ज़ीरो आप क्या है डाल सकते हैं और ज़ीरो ज़ीरो पर ही आप क्या करें, इसको सर्कल को आप ब्लैक कर दें। उसके बाद नीचे दिया हुआ है सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, कि जो जिस भी बच्चे का एग्ज़ाम है वो यहाँ पर अपने सिग्नेचर करेगा। जैसे कि यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ कि मेरा जो सिग्नेचर है वो ये है, तो यहाँ पर इस तरीके से आप अपना जो सिग्नेचर है वो आप करेंगे। नीचे आप एग्ज़ाम डेट डालेंगे, जिस भी तारीख को आपका एग्ज़ाम होगा वो आप यहाँ पर डेट डाल सकते हैं। उस कि फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे आज जो डेट है वो है आपकी eighteen zero three two thousand twenty one, ये चीज़ आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके अलावा इस पेज के ऊपर आपको कोई भी डिटेल नहीं फिल करनी है, जो भी डिटेल है वो आप यहाँ पर बाकी चीज़ें आप ब्लैंक छोड़ेंगे। ठीक, नेक्स्ट हमारे पास आता है ये सेकंड पेज। सेकंड पेज के ऊपर आपको कोई भी डिटेल फिल नहीं करनी है, ये डिटेल ऑफिशियल यूज़ के लिए है, तो आप इसमें कोई भी डिटेल आप फिल ना करें। उसके बाद मान लेते हैं कि आप जब एग्ज़ाम स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट पेज नंबर जो है आपका, इसके पास आप सिग्नेचर करेंगे यहाँ पर, कि मान लेते हैं कि ये मेरा एग्ज़ाम, ये मेरा सिग्नेचर है, उसके ऊपर आप क्या है डेट लिखेंगे नीचे Zero three two thousand twenty one. इस तरीके से आप डेट लिखेंगे और उसके बाद आप यहाँ से अपना जो क्वेश्चन है वो स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन आंसर जो भी आपको लिखना है वो आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इस तरीके से आप सारी चीज़ें इस पेज के ऊपर आप लिख सकते हैं। उसके बाद मान लेते हैं सेकंड के ऊपर आपने फिर क्वेश्चन आंसर जो भी आप लिखना चाहते थे वो आपने इन के ऊपर लिखा। उसके बाद हमारे पास ये पेज नंबर थर्ड है और यहाँ पे मान के चलते हैं कि इस पेज के ऊपर जो भी क्वेश्चन आप लिखना चाहते थे वो क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर लिखते हैं और इसके बाद आप कोई भी पेज जो है नेक्स्ट आप फिल नहीं करना चाहते। तो नेक्स्ट पेज पे जब आप नहीं लिखेंगे तो लास्ट पेज जिसके ऊपर आपने लिखा है उसके ऊपर आप सिग्नेचर करेंगे फिर से यहाँ पर और नीचे उसमें आप क्या है डेट डालेंगे। इस तरीके से आप डेट डालें और सिग्नेचर जो है वो आपके नीट एंड क्लीन आपके सिग्नेचर होने चाहिए ताकि उसको इजीली अंडरस्टैंडेबल वो हो। ठीक है, तो ये आपका हो गया। उसके बाद अगर हम बात करें कि आपको पीडीएफ जो है वो कितने पेजेस की बनानी है और क्या-क्या पेज उसके अंदर आपके होने चाहिए। सबसे पहले जो आप जब पीडीएफ बनाएंगे तो पेज नंबर फर्स्ट आपके पास ये होगा, उसके बाद पेज नंबर सेकंड, ये आपके पास पेज नंबर थर्ड होगा, ये पेज नंबर फोर, ये फाइव और ये पेज नंबर आपके पास जो लास्ट पेज होंगे फोर्टी। इस तरीके से आपके पास जो शीट है उसमें आपके फोर्टी पेज हैं, तो फोर्टी पेजेस की आपको क्या बनानी है, पीडीएफ फाइल आप बनाकर सेंड करेंगे। तो आपको सभी कंप्लीट पेज की जो है वो पीडीएफ फाइल आपको बना के भेजनी है। फोर्टी के फोर्टी पेजेस यानी कि चालीस के चालीस पेज की जो है आपको पीडीएफ फाइल बनानी है। याद रखें कि आप ऐसा ना करें कि जितने पेज आपने लिखे हैं और सिर्फ आप उन्हीं की पीडीएफ भेजें, बल्कि आपको क्या है कंप्लीट आंसर बुक की जो है आपको पीडीएफ फाइल बनाकर भेजनी है। जो आपको किस ईमेल आईडी पर भेजनी है तो ईमेल जो है, ईमेल आईडी जो है वो आपके रिस्पेक्टेड जो आपके क्लास टीचर्स हैं, वो जो क्लास इंचार्जेस हैं वो आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो आप उन मेल आईडी पे इन सभी को पीडीएफ बनाकर आप सेंड करें। इसके लिए अगर हम बात करें एग्ज़ाम टाइमिंग की, तो आपको जो एग्ज़ाम का टाइम है वो आपको थ्री आवर्स का आपका एग्ज़ाम टाइम मिलेगा और ट्वेंटी मिनट आपको मिलेंगी एक्स्ट्रा। जो आप पीडीएफ फाइल है उसको आप क्रिएट करके और जो ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड की जाएगी उस ईमेल आईडी पर आप उसे जो है सेंड कर सकते हैं। आपके एग्ज़ाम्स के लिए all the best, have a nice day.